Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Split Muff Coupling के बारे में, जो कि रिजिड कपलिंग का ही एक टाइप है। इससे पहले के दो टाइप्स जो होते हैं उनके बारे में भी हमने डिस्कशन किया है, उसकी वीडियो चैनल पर अपलोडेड है, आप चाहे तो वहां पर जाकर देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे दूंगा, प्लस एंड स्क्रीन में भी उसका लिंक दे दूंगा। तो Split Muff Coupling kya hota hai, उसकी Construction और working के बारे में जानेंगे, उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में भी इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। और फ्लेक्सिबल कपलिंग्स के ऊपर Tyre Coupling हो, स्प्रिंग कपलिंग हो, Gear Coupling हो, है ना, pin bush Coupling हो, इन सब के ऊपर डिटेल वीडियो जो है चैनल पर अपलोडेड है। इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सबका लिंक आपको दे दूंगा, आप वहां पर से जा करके भी उसको देख सकते हैं। ऐसे ही और भी बहुत सारे videos, industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस जो हैं इस चैनल पर अपलोडेड हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Split Muff Coupling जो होता है उसे compression coupling भी कहा जाता है और क्लैंप कपलिंग भी कहा जाता है। ये रिजिड टाइप ऑफ कपलिंग के अंतर्गत आता है, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था। इस कपलिंग में जो स्लीव होता है वो दो हाल्फ में बना होता है, यानी कि दो पार्ट में बना होता है, जैसे आप राइट हैंड साइड में देख रहे हैं। ये जो दोनों हाल्फ जो रहते हैं मफ, जिसे कि हाल्फ कहा जाता है, वो कास्ट आयरन से बना होता है। पहला हाफ जो है, जिसे कि मफ भी कहा जाता है, वो फिक्स्ड होता है नीचे से, और दूसरा हाफ जो है वो फिक्स होता है ऊपर से, यानी कि बीच में आपका शाफ्ट है और दोनों हाफ को ऊपर और नीचे से फिर क्लैम्प किया जाता है। दोनों हाफ और स्लीव को आपस में क्लैम्प करने के लिए माइल्ड स्टील के नट बोल्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है। जो नंबर ऑफ बोल्ट्स हैं वो हमेशा फोर भी हो सकते हैं या फिर एट भी हो सकते हैं। ये हमेशा फोर के मल्टीपल में ही यूज़ किए जाते हैं। जो बोल्ट होता है उसे प्लेस किया जाता है रिसेस में। रिसेस यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रूव बना हुआ है, उस ग्रूव में नट और बोल्ट को वहाँ पर फिक्स किया जाता है। प्रॉपर क्लैंपिंग और लॉकिंग के लिए स्लीव में भी कीवे कटा होता है और शाफ्ट में भी कीवे होता है, जिसमें कि की को फिक्स किया जाता है, और इस तरह से फिर ड्राइविंग शाफ्ट से ड्रिवन शाफ्ट में पावर ट्रांसमिट होता है।
अब हम बात कर लेते हैं advantages of split muff coupling. सबसे पहला है it is easy to assemble and disassemble. इसको असेंबल और डिसअसेंबल करना बहुत ही आसान है। दूसरा है it is easy to remove without axial displacement of any shaft, यानी इसको रिमूव करने के लिए आपको कोई भी एक्सियल डिस्प्लेसमेंट करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी शाफ्ट में। Coupling strength is more as compare to muff coupling. Split muff coupling में Muff coupling से अगर हम कंपेयर करें तो कपलिंग का स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है। It is used for heavy power transmission at moderate speed, यानी कि इसको हैवी पावर ट्रांसमिशन के लिए यूज़ किया जा सकता है मॉडरेट स्पीड में। ये तो थे इसके एडवांटेजेस। अब डिसएडवांटेजेस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका सबसे पहला डिसएडवांटेजेस है it can not absorb shock and vibration. तो ये किसी भी तरह का शॉक और वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है। दूसरा है not suitable for high speed application. तो जैसे कि हमने एडवांटेजेस में देखा था कि ये मॉडरेट स्पीड के लिए यूज़ किया जाता है, तो हाई स्पीड में इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तीसरा, it is costly as compare to muff coupling. अगर हम split Muff Coupling की प्राइस के बारे में बात करें तो ये उससे ज़्यादा कॉस्टली होता है, Muff coupling से ज़्यादा कॉस्टली होता है। और चौथा इसका डिसएडवांटेजेस है it does not tolerate any misalignment. ये किसी भी तरह के मिसअलाइनमेंट को टॉलरेट नहीं करता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी split Muff Coupling के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।